भगवान राम की नगरी अयोध्या, जहां हर रोज श्री राम के जयकारे गूंजते हैं, क्योंकि अयोध्या महज एक शहर नहीं, ये करोड़ों हिंदुओं की आस्था है। और अब देश की जनता राम मंदिर के मुद्दे पर अपनी नजर गड़ाए हुए है कि आखिरकार सालों से चल रहे इस मंदिर मस्जिद विवाद में जीत किसकी होगी। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में रोजाना सुनवाई चल रही है, जहां हर दिन एक नया मोड़ देखने को मिल रहा है। सभी पक्षों की अपनी अलग राय है जो दूसरे पक्ष को मंजूर नहीं। इस बार सुप्रीम कोर्ट जिस तरह सुनवाई कर रहा है, उससे लगता है कि इस मामले पर जल्द से जल्द कोई बड़ा फैसला आ जाएगा। रोजाना की सुनवाई में रामलला के वकील और सुन्नी वक्फ बोर्ड के वकील अपनी दलीलें पेश करते हैं। रामलला के वकीलों ने अपनी दलीलें पूरी कर ली हैं। इस केस में पक्षकारों की दलीलें जितनी महत्वपूर्ण हैं, उतना ही महत्व राम जन्मभूमि की खुदाई के रिकॉर्ड का भी है। आइए जानते हैं राम जन्मभूमि की पूर्व में हुई खुदाई में क्या-क्या मिला था। एएसआई ने कराई थी विवादित जमीन की खुदाई। करीब 15 साल पहले भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई ने अयोध्या में मौजूद राम जन्मभूमि स्थल की खुदाई कराई थी। ये खुदाई कई दिनों तक चली। इस दौरान जमीन के नीचे से कई अवशेष मिले, जिनकी एएसआई की टीम ने जांच की और रिपोर्ट में विवादित ढांचे के नीचे पुरातन मंदिर के अवशेष होने का दावा किया है। सुप्रीम कोर्ट को 2018 में सौंपी गई थी रिपोर्ट। इस रिपोर्ट को बाकायदा फोटो के साथ एएसआई ने नवंबर 2018 में सुप्रीम कोर्ट को सौंपी थी। एएसआई ने ये रिपोर्ट इलाहाबाद हाई कोर्ट के आदेश पर तैयार की थी। माना जाता है कि ayodhya case में हाई कोर्ट ने जो फैसला सुनाया था, ये कि रिपोर्ट अहम थी। जाहिर है कि वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित इस रिपोर्ट को सुप्रीम कोर्ट भी सिरे से खारिज नहीं कर सकता। एएसआई की रिपोर्ट में साफ तौर से बताया गया है कि खुदाई में जो अवशेष मिले हैं वे ढांचे के नीचे मंदिर होने का संकेत देते हैं। यही नहीं, 10वीं शताब्दी के पहले उत्तर वैदिक काल तक की मूर्तियां और अन्य वस्तुओं के खंडित अवशेष भी मिले थे। इनमें शुंग काल की चूना पत्थर की दीवार और कुषाण काल की बड़ी संरचना भी शामिल है। जियो रेडियोलॉजिकल सर्वे भी हुआ था। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 1 अगस्त 2002 और 23 अक्टूबर 2002 को विवादित स्थल का जियो रेडियोलॉजिकल सर्वे का आदेश दिया था। ये सर्वे तोजो विकास इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड ने किया और 17 फरवरी 2003 को हाई कोर्ट में रिपोर्ट सौंपी। इस सर्वे रिपोर्ट में जमीन के अंदर कुछ विसंगतियां पाई गई थी। जियो सर्वे में बताया गया था कि जमीन के अंदर का ढांचा, खंबा, नींव की दीवारें, स्लैब, फर्श हो सकती हैं, जिसे देखते हुए हाई कोर्ट ने 5 मार्च 2003 को एएसआई को विवादित स्थल की खुदाई करने का आदेश दिया था। इसके बाद 12 मार्च से 7 अगस्त तक विवादित स्थल पर खुदाई जारी रही। हाई कोर्ट ने क्यों पूछा था मंदिर तोड़ मस्जिद बनाई गई। एएसआई ने खुदाई करने के बाद 25 अगस्त 2003 को हाई कोर्ट में रिपोर्ट दाखिल की, जिसके निष्कर्ष में हाई कोर्ट ने पूछा था कि क्या विवादित स्थल पर कोई मंदिर या ढांचा था जिसे तोड़कर मस्जिद का निर्माण कराया गया था। वहीं एएसआई की रिपोर्ट में कहा गया है कि विवादित ढांचे के नीचे मिली विशाल संरचना में नक्काशीदार ईंटें, देवताओं की युगल खंडित मूर्तियां और नक्काशीदार वास्तुशिल्पें, पत्तों के गुच्छे, अमालका, कपोतपाली, दरवाजों के हिस्से, कमल की आकृति, गोलाकार पूजा स्थल जैसी चीजें मिली हैं। इसमें उत्तर की ओर निकला एक प्रणाला भी है, जिसे भगवान शिव के मंदिर से जोड़कर देखा जा रहा है। उस बड़े ढांचे में 50 खंभों का आधार मिला है। ये अवशेष उत्तर प्रदेश के मंदिर की खासियत से मेल खाते हैं। रिपोर्ट के इसी चैप्टर चार में एक खंड सर्कुलर श्राइन यानी गोलाकार पूजा स्थल का दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक खुदाई में थोड़ा बहुत क्षतिग्रस्त पूर्व की ओर मुख वाला ईंटों का बना गोलाकार पूजा स्थल का ढांचा मिला है। इस गोलाकार ढांचे का पूर्वी सिरा वर्गाकार है। इसका एक हिस्सा अंग्रेजी के अक्षर वी के आकार का है, जो कि टूटा हुआ था और जिसमें जल बाहर निकालने के लिए उत्तर की ओर एक प्रणाला जैसी संरचना थी, जो कि स्वाभाविक तौर पर मूर्ति के अभिषेक के लिए बनाई गई थी, लेकिन मूर्ति वहां मौजूद नहीं थी। कुषाण काल और गुप्त के भी अवशेष मिले। अयोध्या राम जन्मभूमि की खुदाई में गुप्त और उत्तर गुप्त काल और कुषाण काल के अवशेष भी मिले थे। यहाँ पर गुप्त कालीन और कुषाण कालीन दीवारें मिली थीं। कुषाण कालीन निर्माण कोई साधारण इमारत नहीं थी, बल्कि एक विशाल संरचना थी। यही नहीं, यहाँ चूना पत्थर की दीवार मिली जो शुंग काल की मानी जाती है। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। इस मामले में राजनीतिक दलों के अलग-अलग स्टैंड हो सकते हैं, लेकिन न्यायपालिका ही सर्वोच्च है, जो क्या फैसला सुनाती है इसका पूरा देश को इंतजार है, क्योंकि माना जा रहा है कि नवंबर महीने तक सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुना सकता है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए News nasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ News nasha.